Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं stocks for fourth October 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link, WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं विद HDFC bank. देखो आज अगर बात करें तो HDFC bank, Reliance, TataMotors जो भी अपने सेक्टर के बड़े stocks हैं उन्होंने वन परसेंट से ज़्यादा फॉल लिया, बट कुछ stocks ने मार्केट को मैनेज भी किया है ना। तो ये फर्स्ट कैंडल के फॉल के बाद मार्केट को ऑलमोस्ट मैनेज किया गया एंड कोशिश की गई कि मार्केट अपने सर्टेन लेवल पे रहे, ठीक है। कल क्या है, आप देखो अब ये अपनी पोजीशन जो रात को बना के जाएंगे, ठीक है, बिग प्लेयर, तो उसके हिसाब से फिर कल मार्केट में मूवमेंट आएगा, है ना। तो एक बार वो देख लेंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे। अभी केवल लेवल डिस्कस कर लेते हैं। तो कल के लिए लेवल क्या रहेगा, फिफ्टीन इलेवन, है ना, फिफ्टीन ट्वेल्व इवन। इसके ऊपर जाता है HDFC bank तो fifteen twenty two point five and then fifteen thirty four. अगर fifteen zero six point five break होता है तो फिफ्टीन, फोर्टीन नाइन्टी वन काफ़ी बड़े टारगेट हैं, एंड फोर्टीन सेवेंटी एट ये टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। एस एल क्या लेके चलना है, तो जब हम सेल करेंगे फिफ्टीन ज़ीरो सिक्स पे तो फिफ्टीन इलेवन आपका एस एल रहेगा, और जब फिफ्टीन इलेवन के ऊपर बाय करेंगे तो fifteen zero six point four आपका एस एल रहेगा। So that's your hard S L. Soft S L की बात कर लेते हैं, सॉफ्ट एस एल क्या रहेगा, तो कैंडल मान लो यहाँ ओपन होती है, ऊपर जाती है, तो जो भी ब्रेकआउट कैंडल है उसका लो, एंड नीचे आती है तो ब्रेकआउट कैंडल का हाई। जैसे कि आज अगर हम बात करें तो इसने ब्रेकडाउन दिया, इस कैंडल का हाई आपका एसएल था, एंड उसके बाद देखो टारगेट आपको जो भी टारगेट गिवन थे सेकंड टारगेट ऑलमोस्ट टच किया है ना। तो इस वे में आपको एक ही कैंडल में अच्छा बेनिफिट हो सकता है ना। बट हाँ, इस इसमें एंट्री तभी लेना जब आपको फिक्स हो कि हाँ यार मैं यहाँ निकल जाऊँगा। फिर ये उम्मीद में मत रहना कि यार ऊपर आ गया, मेरा एसएल हिट हो गया एंड नहीं वापस नीचे चला जाएगा। वो आज नीचे जाएगा तो दोबारा एंट्री लेनी, बट अभी जैसे एसएल हिट हुआ निकल जाना, फिर दोबारा नीचे जाएगा फिर हम एंट्री ले सकते हैं। बट ये ऊपर जाता गया तो लॉस काफ़ी बढ़ जाता है, तो उन चीज़ों का ध्यान रखना। अच्छा चलो, गैप अप होता है, टकरा के ऊपर आता है तो बाय करेंगे, और वापस इस रेंज में आता है तो फिर हम सेल करेंगे फॉर this target, ठीक है। नीचे ओपन होता है, ऊपर आता है, इस रेंज में आ जाता है तो फिर हम इस टारगेट के लिए बाय करेंगे, और अगर यहाँ से टकरा के नीचे जाता है तो हम सेल करेंगे फॉर this target, ठीक है। एसएल क्या लेके चलने हैं, तो अगर टकरा के नीचे आएगा तो यही एसएल रहेगा ब्लू लाइन, और अगर टकरा के ऊपर जाएगा तो एसएल रेड लाइन रहेगा, ठीक है। नीचे ऐसे ऊपर जाता है तो वैसे कोशिश करना कि नीचे से ऊपर जाए तो इस लेवल को टूटने का वेट करना है ना, क्योंकि छोटी सी रेंज है, ज़बरदस्ती की ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं। क्या नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा, है ना, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बाय करोगे तो यहाँ नहीं जाएगा, जाएगा वो, बट हाँ छोटे से टारगेट है, एसएल अगर आपको ब्रेकआउट कैंडल का लो मिलता है छोटा सा, इससे इससे वन थर्ड तो आप ले सकते हो। जिस सिमिलर वे में ऊपर से नीचे आ रहा है, ब्रेकडाउन कैंडल का हाई मिलता है आपको, इसका वन थर्ड तो आप ले सकते हो, ठीक है। So that's about HDFC bank. Next बात कर लेते हैं, so that is Axis bank. देखो एक्सिस बैंक वही कि ये पॉजिटिव रहा है ना, ये भी साइड में ओपन हुआ, इसने अगर देखें ओके यहाँ, ठीक है, ये साइड में ओपन हुआ, ग्रीन कैंडल ऊपर गया एंड ऑलमोस्ट कंसोलिडेशन किया। तो कल के लिए क्या है, जब तक 1045 नहीं ब्रेक होता हम नहीं ट्रेड करेंगे, और 1033 ये दो लेवल अगर ब्रेक नहीं होते तो हम ट्रेड नहीं करेंगे इन एक्सिस बैंक। अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ठीक है, एक्सिस बैंक में एक चीज़ मैं बता देता हूँ, देखो कल हो सकता है ये लेवल ब्रेक हो, है ना, एंड नेक्स्ट कैंडल में ही वापस आए, ठीक है। अगर ये सिनेरियो मिलेगा तो काफ़ी बड़ा फॉल आपको देखने को मिलेगा इन एक्सिस बैंक, ठीक है, क्योंकि आज मैनेज किया है इससे, है ना। ऐसा नहीं है कि एच डी एफ सी में प्रॉब्लम है बाकी बैंकिंग में नहीं है, बैंकिंग सेक्टर में प्रॉब्लम है, H D F C denote कर रहा है तो बाकी में भी उससे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। बट हाँ, फॉल कब स्टार्ट होगा, कब उनमें प्रॉफिट बुकिंग आएगी, वो डिपेंड करता है, है ना। तो अगर इस टाइप का कोई सिनेरियो दिखा आपको रेजिस्टेंस पे, तो फिर आपको सेल करना है फॉर दिस टारगेट। बट हाँ, एस एल इनका हाई रहेगा। लेवल की बात कर लेते हैं, वन ज़ीरो फोर फाइव के ऊपर जाता है तो one zero five four and then one zero six five, ये आपके टारगेट रहेंगे। वन ज़ीरो थ्री थ्री के नीचे आता है तो टू फाइव एंड सिक्सटीन, ये आपके टारगेट रहेंगे। एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल आपका बनेगा one zero three eight for buying and one zero three nine for selling, ठीक है। So that's your hard S L. Next बात कर लेते हैं, so that is Reliance. Reliance ने क्या किया, देखो रिलायंस ने गैप डाउन ओपन हुआ और नीचे आया, उसके बाद पूरे दिन कंसोलिडेशन ही हुआ है, ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, ठीक है। सो कंसोलिडेशन होता क्यों है, क्योंकि जब हम बियरिश होते हैं ना, यानी रिटेलर्स अगर बियरिश हैं तो फिर क्या होगा कि मार्केट में बिग प्लेयर उसे संभालने की कोशिश करेंगे अगर बड़ी चीज़ नहीं है तो, है ना। क्यों? क्योंकि वो कल भी बेच सकते हैं, ठीक है। बट रिटेलर में एट्टी नाइन्टी परसेंट क्या है, आज या तो एस एल ले लेंगे या फिर वो छोटा सा प्रॉफिट बुक कर लेंगे, ठीक है। वो वेट नहीं करेंगे कि हाँ मार्केट नीचे जा सकता है, उनका कॉन्फिडेंस नहीं होता कि हाँ मार्केट नीचे ही जाएगा, ठीक है। बड़े प्लेयर को तो पता है, है ना, उन्हें तो मैनेज करना है, तो उन्हें पता है, तो वो क्या करेंगे, साइड वे करेंगे, जब आप सब थक जाओगे तब मार्केट को गिरा देंगे, ठीक है। ओके, रिलायंस की बात करें तो देखो एक अगर बुलिश आप अगर आपको होना है तो ये लेवल है टू थ्री थ्री फाइव, इसके ऊपर जाएगा तो फिर हम बुलिश हो सकते हैं, बट हाँ उस टाइम पे भी हमारा ऐसे लिए रहेगा।
अभी लेवल की बात कर लेते हैं, टू थ्री टू टू के ऊपर जाता है तो two three three five and two three four six. जब टू थ्री थ्री फाइव की साइड जाए तो थ्री फोर पे ही आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, ठीक है। काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इस टाइम पे अगर इस लेवल की बात करें तो। और अगर टू थ्री वन ज़ीरो आपका टूटता है, वन वन टूटता है तो two two nine two and two two seven two ये आपके टारगेट रहेंगे। एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल आपका जो बनेगा that is two three one six for buying and two three one seven for selling, ठीक है। स्ट्रक्चर अभी बेयरिश है जब तक uh, इस लेवल के ऊपर नहीं चला जाता ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is Infosys. Infosys बिल्कुल साइड में रहा, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, देखो वन फोर थ्री फाइव के ऊपर जाता है तो हम बाय करेंगे for the target of one four four five and one four five four. One four two five के नीचे जाता है तो हम सेल करेंगे for the target of one four one six and one four zero seven, ठीक है। एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल आपका बनेगा one four two nine for buying and one four three zero for selling, ठीक है। So that's your hard S L. Soft S L आपका हो सकता है छोटे हों, तो जो छोटे होंगे, जो स्मॉल होगा उन्हें हमें यूज़ करना है, ऐसा नहीं है हार्ड एस एल यूज़ करना, ठीक है। एस बी आई की बात कर लेते हैं, एस बी आई का क्या है, तो देखो एस बी आई ने ब्रेकआउट कर दिया, ठीक है। तो आ, बाकी सब या तो नेगेटिव हैं या साइडवे हैं, है ना। एस बी आई ने पॉजिटिव क्लोजिंग दी, ठीक है। सो अभी सिक्स ज़ीरो सेवन के ऊपर बाय करेंगे for the target of six hundred and fourteen and six twenty one and five ninety eight के नीचे जाता है तो हम सेल करेंगे for the target of five eighty eight and then five seventy nine, ठीक है। नीचे अगर प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो अच्छी आएगी, ठीक है। तो उसको लेके चलना, ऊपर टारगेट उतने बड़े नहीं होंगे जितने नीचे की साइड आपको टारगेट मिलेंगे। अच्छा, एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल यहाँ पर आपको ढाई पॉइंट का एस एल लेके चलना है, ठीक है। सेलिंग में केवल आपको ढाई पॉइंट का एस एल लेके चलना है, यानी six hundred point five. Buying की बात कर लें तो बाइंग में six zero five, that's your hard S L in S B I. Next बात कर लेते हैं, so that is Tata motor. Tata motor देखो फर्स्ट कैंडल कंप्लीटली बेरिश है ना, एक डेढ़ परसेंट का मूवमेंट दे दिया इसने, उसके बाद कंप्लीटली साइड वे है ना। तो ये साइड वे क्या हमारे काम का है? हाँ बिल्कुल अगले दिन के लिए बिल्कुल काम का है, क्योंकि ये अच्छी रेंज है, छोटी रेंज है, ब्रेकआउट होता है तो हमें अच्छे मूवमेंट मिलते हैं। तो सिक्स ट्वेंटी थ्री के ऊपर बाय करेंगे for the target of six twenty nine and then six thirty six and six hundred and eighteen के नीचे हम सेल करेंगे for the target of six hundred and twelve point five and then six hundred seven point five, ठीक है। एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल आपका बनेगा six hundred twenty one for selling and six hundred twenty for buying, ठीक है। So that's your hard SL. अच्छा, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर इसका भी बेयरिश ही है क्योंकि इसने ये ब्रेकआउट दे के वापस उसी रेंज में आ गया ना, तो रेंज में आया तो नीचे वाले लेवल पे टेस्ट होने चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। So that is our Adani. Adani में क्या है, तो अडानी कम्प्लीटली बेरिश ही चल रहा है अभी। इसने देखो ये लेवल कल भी डिस्कस हुआ था कि यार ये लेवल के नज़दीक है, ये ब्रेक होता है तो अच्छा फॉल देखने को मिलेगा। तो आ, ये यहाँ ब्रेक हुआ था, आज वहीं ओपन हुआ, डायरेक्ट फॉल एंड फिर कंसोलिडेशन, ठीक है। 2401 के ऊपर जाता है तो हम बाय करेंगे for the target of 2443 and 2475। 2372 के नीचे जाता है तो 2337 एंड 2286, ठीक है। एसएल क्या लेके चलोगे, तो एसएल इसमें 2385 for buying and 2390 for selling. I hope ये चीज़ें क्लियर होंगी कि टारगेट क्या है, एसएल क्या है। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.